अल्ला के नाम से जो बड़ा ही महरबान और रहम करने वाला है, प्रशंसा अल्ला ही के लिए है जो सारे जहान का रब है, बड़ा ही महरबान और दया करने वाला है। बदला दिये जाने के दिन का मालिक है। हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। हमें सीधा मार्ग दिखा। उन लोगों का मार्ग जो तेरे कृपा पात्र हुए। जो प्रकोप के भागी नहीं हुए। जो भटके हुए नहीं हैं। अल्ला के नाम से जो बड़ा ही महर्बान और रह्म करने वाला है अलिफ लाम मीम ये अल्ला की किताब है इसमें कोई संदेह नहीं मार्ग दर्शन है उन डरने वालों के लिए जो गयब पर इमान लाते हैं नमास कायम करते हैं जो रोजी हमने उनको दी है उसमें से खर्च करते हैं जो किताब तुम पर उतारी गई है अर्थात गुरान और जो किताबें तुम से पहले उतारी गई थी उन सब पर इमान लाते हैं और परलोक में विश्वास रखते हैं और वही सफलता प्राप्त करने वाले है जिन लोगों ने इन बातों को स्वीकार करने से इनकार कर दिया उनके लिए बराबर है चाहे तुम उन्हें खबरदार करो या ना करो वे तो किसी भी दशा में मानने वाले नहीं हैं अल्लाई ने उनके दिलों और उनके कानों पर महर लगा दी है और उनकी आँखों पर परदा पड़ गया है वे सख्त सजा के हपदार हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाई और आखिरत के दिन पर एमान लाएं हैं हलाकि वास्तव में वे एमान वाले नहीं हैं वे अल्लाई और एमान लाने वालों के साथ दोखे बाजी कर रहे हैं मगर वास्तव में वे खुद अपने ही को दोखे में डाल रहे हैं और उन्हें इसकी समझ नहीं है उनके दिलों में एक रोग है जिसे अल्लाह ने और अधिक बढ़ा दिया और जो जूट वे बोलते हैं उसके भलस्वरूप उनके लिए दर्दनाक सजा है जब कभी उनसे कहा गया कि जमीन पर बिगाल पैदा ना करो तो उन्होंने यही कहा कि हम तो सुधार करने वाले हैं सावधान वस्तव में यही लोग बिगाल पैदा करते हैं मगर इन्हें समझ नहीं है और जब उनसे कहा गया कि जिस तरह दूसरे लोग इमान लाए हैं उसी तरह तुम भी इमान लाओ तो उन्होंने यही उत्तर दिया कि क्या हम मूर्खों की तरह एमान लाएं खबरदार वास्तव में तो ये खुद मूर्ख हैं मगर ये जानते नहीं हैं जब ये एमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम एमान लाएं हैं और जब एकांत में अपने शैतानों से मिलते हैं, तो कहते हैं कि वास्तव में तो हम तुम्हारे साथ हैं, और इन लोगों से केवल मजाग कर रहे हैं। अल्लाह इनसे मजा कर रहा है वो इन्हें धील दे रहा है और ये अपनी सरकशी में अंधों की तरह बटकते चले जाते हैं ये वे लोग हैं जिन्होंने मार्गदर्शन के बदले गुमराही खरीद ली है किन्तु ये सौदा इनके लिए लाबदायक नहीं है और ये हरगिस सही रास्ते पर नहीं है इनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक आदमी ने आग जलाई और जब उसने सारे माहौल को रोशन कर दिया तो अल्लाह ने इनकी आँखों की रोशनी चीन ली और इन्हें इस हाल में छोड़ दिया कि अंधियारियों में इन्हें कुछ सूजदा नहीं ये बहरे हैं गूंगे हैं अंधे हैं ये अब न पल्टेंगे या फिर इनकी मिसाल यू समझो कि आकाश से तेज वर्षा हो रही है और उसके साथ अंधिरी घटा और कड़क और चमक भी है ये बिजली के कड़ा के सुनकर अपनी मौत के डर से कानों में उंगलियां ठूसे लेते हैं और अल्ला सत्य के इन इनकार करने वालों को हर ओर से घेरे में लिये हुए है चमक से इनकी दशा ये हो रही है कि मानों शीग्र ही बिजली इनकी आँखों की रोशनी उचक ले जाएगी जब तनिक कुछ रोशनी इन्हें महसूस होती है तो उसमें कुछ दूर चल लेते हैं और जब इन पर अंधेरा चा जाता है तो खड़े हो जाते हैं अल्लाह चाहता तो इनकी सुनने और देखने की शक्ती बिल्कुल ही छीन लेता निस्तंदेह उसे हर चीज की सामर्थ प्राप्त है लोगो बंदगी इख्तियार करो अपने उस रब की जो तुम्हारा और तुम से पहले जो लोग हुए हैं उन सब का पैदा करने वाला है तुम्हारे बचने की आशा इसी प्रकार हो सकती है वही तो है जिसने तुम्हारे लिए धर्ती का बिछावना बनाया आकाश की छट बनाई उपर से पानी बरसाया और उसके द्वारा हर प्रकार की पैदावार नि खहराओ और अगर तुम्हें इस बात में संदेह है कि ये किताब जो हमने अपने बंदे पर उतारी है ये हमारी है या नहीं तो इस जैसे एक ही सूरा बना लाओ अपने मत के सारे ही लोगों को बिला लो एक अल्ला को छोड़ कर बाकी जिस जिस की चाहो सहायता ले लो अगर अगर तुमने ऐसा न किया और निश्य ही कभी नहीं कर सकते तो डरो उस आग से जिसका इंधन बनेंगे इनसान और पत्थर जो जुटाई गई है इनकार करने वालों के लिए और ऐ पैगंबर जो लोग इस किताब पर इमान ले आएं और अपने कर्म ठीक कर लें उन्हें उन बागों के फल रूप में दुनिया के फलों से मिलते जुलते होंगे जब कोई फल उन्हें खाने को दिया जाएगा तो वे कहेंगे कि ऐसे ही फल इस से पहले दुनिया में हम को दिये जाते थे उनके लिए वहां पाकीजा पत्निया होंगी और वे वहां सदै भी रहेंग हाँ, अल्लाह इससे बिलकुल नहीं शर्माता कि मच्छर या उससे भी तुछ किसी चीज़ की मिसालें दे जो लोग सत्य को स्विकार करने वाले हैं, वे इन्हीं मिसालों को देख कर जान लेते हैं कि ये सत्य है जो उनके रव ही की ओर से आया है और जो मानने वाले नहीं हैं, वे इन्हें सुनकर कहने लगते हैं कि ऐसी मिसालों से अल्लाह का क्या संबंद? इस प्रकार अल्लाह एक ही बात से बहुतों को गुमराही में डाल देता है और बहुतों को सीधा मार्ग दिखा देता है और उससे गुमराही में वो उन्हीं को डालता है जो फासिक अर्थात अवग्याकारी हैं अल्ला की प्रतिग्या को मजबूत बांध लेने के बाद तोड़ देते हैं अल्ला ने जिसे जोडने का आदेश दिया है उसे काटते हैं और धर्थी पर बिगाल पैदा करते हैं वास्तव में यही लोग घाटे में हैं तुम अल्ला के साथ इनकार की नीती कैसे अपनाते हो जबकि तुम नर्जीव थे उसने तुम्हें जीवन प्रदान किया फिर वही तुम्हारे प्राण ले लेगा फिर वही तुम्हें पुनह जीवन प्रदान करेगा फिर उसी की ओर तुम्हें पलट कर जाना है वही तो है जिसने तुम्हारे लिए धर्थी की सारी चीज़ें पैदा की फिर उपर की ओर रुख किया और साथ आसमान ठीक तौर प अरे रब ने फरिष्टों से कहा था कि मैं धर्ती में एक खलीफा अर्थात स्थानापन बनाने वाला हूं। उन्होंने निवेदन किया क्या आप धर्ती में किसी ऐसे को नियुक्त करने वाले हैं जो उसकी व्यवस्था को बिगाड़ देगा और रक्तपात करेगा। आपकी तारीफ और प्रशंसा के साथ तस्बीह और आपकी पवित्रता का वर्णन तो हम कर ही रहे हैं। कहा मैं जानता हूं जो कुछ तुम नहीं जानते। इसके बाद अल्लाह ने आदम को सारी चीजों के नाम सिखाए। फिर उन्हें फरिष्टों के सामने पेश किया और कह यदि तुम्हारा विचार सही है कि किसी खलीफा की नियुक्ती से व्यवस्था बिगड़ जाएगी तो तनिक इन चीजों के नाम बताओ। उन्होंने कहा एबों से पाक तो आप ही की हस्ती है। हमें तो बस उतना ही ग्यान है जितना आपने हमको दे दिया है। वास्तव मे सब कुछ जानने वाला और समझने वाला आपके सिवा कोई नहीं। फिर अल्लाह ने आदम से कहा तुम इन्हें इनके नाम बताओ। जब उसने उनको इन सब के नाम बता दिये तो अल्लाह ने कहा मैंने तुम से कहा था ना कि मैं आकाशों और धर्ती के वे सारे तथ्य जान उसे भी मैं जानता हूँ। फिर जब हमने फरिष्टों को हुक्म दिया कि आदम के आगे जुक जाओ तो सब जुक गए। मगर इबलीस ने इनकार किया। वो अपनी बढ़ाई के घमंड में पड़ गया और अबग्याकारियों में शामिल हो गया। फिर हमने आदम से कहा तुम और तुम्हारी पत्नी दोनों जन्नत में रहो और यहां जी भर कर जो चाहो खाओ किन तु इस पेड के निकट न जाना नहीं तो जालिमों में किने जाओगे। अंततह शैतान ने उन दोनों को उस पेड की ओर प्रिरित करके हमारे आदेश के अनुपालन से हटा दिया और उन्हें उस हालत से निकलवा कर छोड़ा जिसमें वे थे। हमने हुक्म दिया कि अब तुम सब यहां से उतर जाओ। तुम एक दूसरे की दुश्मन हो और तुम्हें एक विशेश समय तक धर्ती में ठहरना और वहीं गुजर बसर करना है। उस समय आदम ने अपने रब से कुछ शब्द सीख कर तौबा की जिसको उसके रब ने स्वीकार कर लिया क्योंकि वो बड़ा क्षमा करने वाला और दया करने वाला है। आदम ने कहा कि तुम सब यहां से उतर जाओ फिर मेरी ओर से जो मार्गदर्शन तुम्हारे पास पहुँचे तो जो लोग मेरे उस बताए मार्गदर्शन पर चलेंगे उनके लिए किसी भै और दुख का मौका न होगा। और जो उसे स्वीकार करने से इनकार करेंगे और हमारी आयतों को जुठलाएंगे वे आग यानी नरक में जाने वाले हैं जहां वे हमेशा रहेंगे। और मैंने जो किताब भीजी है उस पर इमान लाओ। ये उस किताब की पुष्टी में है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद थी। अतह सबसे पहले तुम ही उसके इनकार करने वाले ना बनो। थोड़े मूली पर मेरी आयतों को न बेच डालो और मेरे प्रकोप से बच असत्य का रंग चढ़ा कर सत्य को संदिग्ध ना बनाओ। और न जानते बूचते सत्य को छिपाने का प्रयास करो। नमाज कायम करो। जकात दो। और जो लोग मेरे आगे जुक रहे हैं उनके साथ तुम भी जुक जाओ। तुम दूसरों को तो नेकी का रास्ता अपनाने के लिए कहते हो मगर अपने आप को भूल जाते हो। हलांकि तुम किताब का पाठ करते हो। क्या तुम बुद्धी से बिलकुल ही काम नहीं लेते। सब्र और नमाज से मदद लो। बेशक नमाज एक बड़ा ही मुश्किल क काम है किन्तु उन आग्याकारी बंदों के लिए मुश्किल नहीं है जो समझते हैं कि आखिरकार उन्हें अपने रब से मिलना और उसी की ओर पलट कर जाना है। ए इस्राइल की संतान याद करो मेरी उस नेमत को जो मेरी ओर से तुम पर हुई थी और इस बात को कि मैंने अंसार की सारी जातियों पर शेष्ठता प्रदान की थी और डरो उस दिन से जब कोई किसी के तनिक काम ना आएका और ना किसी की ओर से सिफारिश कबूल होगी ना किसी को फिद्या यानि जुर्माना लेकर छोड़ा जाएगा और ना अपराधियों को कहीं से सहायता मिल सके जाएगी। याद करो वो समय जब हमने तुम को फिरौनियों की खुलामी से चुटकारा दिलाया। उन्होंने तुम्हें सख्ट अजाब में ॡाल रखा था। तुम्हारे लड़कों को मार डालते थे और तुम्हारी लड़कियों को जीवित रहने देते थे और इस स्थिती में तुम्हारे रब की ओर से तुम्हारी बड़ी आजमाईश थी याद करो वो समय जब हमने समुद्र फाल कर तुम्हारे लिए रास्ता बनाया फिर उसमें से तुम्हें सकुशल पार करा दिया फिर वहीं तुम्हारी आँखों के सामने फिरौनियों को डुबो दिया याद करो जब हमने मुसा को 40 दिन रात के प्रस्ताव पर बुलाया तो उसके पीछे तुम बच्छडे को अपना पूज्य बना बैचे उस समय तुमने बड़ी ज्यात्ती की थी मगर इस पर भी हमने तुम्हें क्षमा कर दिया कि शायद अब तुम कृतग्यता दिखलाओ याद करो कि ठीक उस समय जब तुम ये जुल्म कर रहे थे हमने मुसा को किताब और कसोटी प्रदान की ताकि तुम उसके द्वारा सीधी राह पासको याद करो जब मुसा ये नेमत लिये हुए पल्टा तो उसने अपनी जाती वालों से कहा कि लोगो तुमने बच्छडे को पूज्य बना कर अपने साथ बड़ा अन्याय किया है अतह तुम लोग अपने पैदा करने वाले के आगे तौबा करो और अपनों को मरो कि वो बड़ा क्षमाशील और दयावान है याद करो जब तुमने मुसा से कहा था कि हम तुम्हारे कहने का हरगिस विश्वास न करेंगे जब तक कि अपनी आखों से खुले तार पर अल्लाह को न देख लें उस समय तुम्हारे देखते देखते एक जबरदस्त कड़के ने तुमको आ लिया तुम बेजान होकर गिर चुके थे मगर फिर हमने तुमको जिला उठाया शायद कि इस उपकार के बाद तुम शुक्र गुजार बन जाओ हमने तुम पर बादल की छाओ की मन और सल्वा का भूजन तुम्हारे लिये जुटाया और तुम से कहा कि जो स्वच्छ चीजें हमने तुम्हें प्रदान की हैं उन्हें खाओ मगर तुम्हारे पूरवजों ने जो कुछ किया वो हम पर उनका जुल्म न था बलकि उन्होंने आप अपने ही उपर जुल्म किया फिर याद करो जब हमने कहा था कि ये बस्ती जो तुम्हारे सामने है इसमें प्रवेश करो इसकी पैदावार जिस प्रकार चाहो मजे से खाओ मगर बस्ती के दर्वाजे में सजदा करते हुए प्रवेश करना और कहते जाना हित्त तुन हित्त तुन हम तुम्हारी खताओं को माफ करेंगे और सुकर्मियों पर और अधिक अनुगरह करेंगे मगर जो बात उन से कही गई थी इन जालिमों ने उसे बदल कर कुछ और कर दिया अंत में हमने जुल्म करने वालों पर आकाश से अजाब उतारा ये सजा थी उन नाफरमानियों की जो वे कर रहे थे याद करो जब मुसा ने अपनी जाती वालों के लिए पानी की प्रार्थना की तो हमने कहा कि अमुक चटान पर अपनी लाठी मारो अतेव उससे बारह स्रोत फूट निकले और हर कबीले ने जान लिया कि कौन सी जगह उसके पानी लेने की है उस समय ये आदेश दे दिया गया था कि अल्लह की दी हुई रोजी खाओ पियो और धर्ती पर बिगाड ना पहलाते फिरो याद करो जब तुमने कहा था कि ए मूसा हम एक ही प्रकार के खाने पर संतोश नहीं कर सकते अपने रब से प्रार्थ ना करो कि हमारे लिए धर्ती की पैदावार साग, तरकारी गेहूं, लहसुन, प्याज दाल आदी पैदा करे तुम मूसा ने कहा क्या एक उत्तम चीज को छोड़ कर तुम घटिया दर्जे की चीजें लेना चाहते हो अच्छा, किसी शहरी आबादी में जा रहो, जो कुछ तुम मांगते हो, वहां मिल जाएगा आखिरकार इस दशा को पहुँच गए कि अपमान एवं अपयश और किरावट एवं बदहाली उन पर थोप दी गई और वे अल्लह के अजाब में घिर गए ये नतीजा था इसका कि वे अल्लह की आयतों का इंकार करने लगे थे और पेगंबरों की अकारण हत्या करने लगे थे ये नतीजा था उनकी नाफर्मानियों का और इस बात का कि वे धार्मिक मर्यादाओं से निकल निकल जाते थे विश्वास रखो कि अर्भी नभी को मानने वाले हों या यहूदी इसाई हों या साबी जो भी अल्लह और अंतिम दिन पर इमान लाएगा और अच्छा कर्म करेगा उसका बदला उसके रब के पास है और उसके लिए किसी डर और रंज का मौका नहीं है याद करो वो समय जब हमने तूर को तुम पर उठाकर तुम से पक्का वचन लिया था और कहा था कि जो ग्रंथ हम तुमें दे रहे हैं उसे मजबूती के साथ थामना और जो आदेश और निर्देश उसमें लिखे हैं उन्हें याद रखना इसी माध्यम से आशा की जा सकती है कि तुम तक्वा यानि धर्म परायनता की नीती पर चल सकोगे मगर इसके बाद तुम अपने वचन से फिर गए इस पर भी अल्ला की कृपा और उसकी दायालुता ने तुम्हारा साथ न छोड़ा वरना तुम कभी के तबाह हो चुके होती फिर तुमें अपनी जाती के उन लोगों का किस्सा तो मालूम ही है जिन्होंने सब्द का नियम तोड़ा था हमने उन्हें कह दिया कि बंदर बन जाओ और इस दशा में रहो कि हर और से तुम पर धुतकार फिटकार पड़े इस तरह हमने उनके अंजाम को उस जमाने के लोगों और बात की आने वाली पीडियों के लिए शिक्षा सामगरी और अलाह से डरने वालों के लिए नसीहत बना कर छोड़ा फिर वो घटना याद करो जब मुसा ने अपनी कौम से कहा कि अलाह तुम्हें एक गाए जबह करने का हुक्म देता है कहने लगे क्या तुम हमसे मजाब करते हो मुसा ने कहा मैं इससे अलाह की पनाह मांगता हूँ कि अग्यानियों जैसी बातें करो बोले अच्छा अपने रब से प्रार्थना करो कि वो हमें उस गाए के बारे में कुछ विस्तार से बताए मुसा ने कहा अलाह कहता है कि वो गाए ऐसी होनी चाहिए जो न बूरी हो न बच्छिया बलकि मध्य आयू की हो अतह जो हुक्म दिया जाता है उसका पालन करो फिर कहने लगे कि अपने रब से ये और पूछ दो कि उसका रंग कैसा हो मूसा ने कहा वो कहता है कि पीले रंग की गाए होनी चाहिए जिसका रंग ऐसा चटकीला हो कि देखने वालों का मन प्रसंद हो जाए फिर बोले अपने रब से साफ साफ पूछ कर बताओ कैसी गाए चाहिए हमें उसके निर्धारण में संदेह हो गया है अलाह ने चाहा तो हम उसका पता पालेंगे मूसा ने जवाब दिया अलाह कहता है कि वो ऐसी गाए है जिससे सेवा कारे नहीं लिया जाता ना जमीन जोत्ती है ना पानी खीचती है भली चंगी और वे दाग है इस पर वे पुकार उठे कि हाँ अब तुमने ठीक पता बताया है फिर उन्होंने उसे जबह किया वरना वे ऐसा करते मालूम न होते थे और तुम्हें याद है वो घटना जब तुमने एक व्यक्ती की जान ली थी फिर उसके बारे में जगरने लगे और एक दूसरे पर कतल का इलजाम थूपने लगे थे और अल्लाह ने फैसला कर लिया था कि जो कुछ तुम चिपाते हो उसे खोल कर रखतेगा उस समय हमने हुक्म दिया कि मारे गए व्यक्ती की लाश को उसके एक भाग से चोट करो देखो इस प्रकार अल्लाह मुर्दों को जीवन दान देता है और तुम्हें अपनी निशानिया दिखाता है ताकि तुम समझो किन्तु ऐसी निशानिया देख लेने के बाद भी अंततह तुम्हारे दिल सक्त हो गए पत्थरों की तरह सक्त बलकि सक्ती में कुछ उनसे भी बढ़े हुए क्योंकि पत्थरों में से तो कोई ऐसा भी होता है जिसमें से सुरोत फूट बहते हैं कोई फटता है और उसमें से पानी निकलाता है और कोई अल्लाह के डर से काप कर गिर भी पड़ता है अब क्या इन लोगों से तुम ये उमीद रखते हो कि ये तुम्हारे आमंतरन को मान लेंगे जबकि इन में से एक गिरोह की नीती ये रही है कि उसने अल्लाह की वाणी सुनी और फिर खुब समझ बूच कर जानते हुए उसमें रद्द बदल किया ये अल्लाह के रसूल मुहम्मद सलललाहु अलेह वसल्लम पर एमान लाने वालों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम भी उन्हें मानते हैं और जब आपस में एक दूसरे से एकांत में बाच्चीत होती है तो कहते हैं कि मूर्ख हो गए हो इन लोगों को वे बातें बताते हो जो अल्लाह ने तुम पर खूली हैं ताकि तुम्हारे रब के पास तुम्हारे मुकाबले में उन्हें प्रमान के रूप में प्रस्तुत करें और क्या ये जानते नहीं हैं कि जो कुछ ये छिपाते हैं और जो कुछ जाहिर करते हैं अल्लाह को सब बातों की खबर है इन में एक दूसरा गिरोह उम्मियों का है जिनको अल्लाह की किताब का तो ग्यान नहीं बस अपनी निराधार आशाओं और कामनाओं को लिए बैठे हैं और केवल अटकल पर चले जा रहे हैं तो विनाश और तबाही है उन लोगों के लिए जो अपने हाथों से धर्म विधान संबंधी लेखी लिखते हैं फिर लोगों से कहते हैं कि ये अल्लाह के पास से आया हुआ है ताकि इसके बदले में थोड़ा सा लाब उठा लें उनके हाथों का ये लिखा भी उनके लिए तबाही का सामान है और उनकी ये कमाई भी उनके लिए विनाश का कारण वे कहते हैं कि नरक की आग हमें हर्गिस छूने वाली नहीं सिवाए इसके कि कुछ थोड़े दिनों की सजा मिल जाए तो मिल जाए उन से पूछो क्या तुमने अलाह से कोई वचन ले लिया है जिसके वुरुद वो नहीं कर सकता या बात यह है कि तुम अलाह से लगा कर ऐसी बातें कह देते हो जिनके संबन्द में तुम्हें क्यान नहीं है कि उसने उनका जिम्मा लिया है आखिर तुम्हें नरक की आग क्यों नचुएगी जो भी बुराई कमाएगा और अपनी गलतकारी के चक्कर में पड़ा रहेगा वो जहन्नमी अर्थात नरक में जाने वाला है और नरक ही में वो हमेशा रहेगा और जो लोग एमान लाएंगे और अच्छे कर्म करेंगे वही जन्नती अर्थात स्वर्ग वाले हैं और जन्नत में वे हमेशा रहेंगे याद करो इसराईल की संतान से हमने पक्का बचन लिया था कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी ना करना माबाब के साथ, नातेदारों के साथ, अनाथों और दीन दुख्यों के साथ अच्छा विवहार करना लोगों से भली बात कहना, नमाज कायम करना और जकात देना मगर थोड़े लोगों के सिवा तुम सब इस वचन से फिर गए और अब तक फिरे हुए हो फिर तनिक याद करो, हमने तुम से पक्का वचन लिया था कि आपस में एक दूसरे का खून ना बहाना और ना एक दूसरे को घर से बेघर करना तुमने इसको स्वीकार किया था, तुम खुद इस पर गवा हो, मगर आज वही तुम हो कि अपने भाई बंधों की हत्या करते हो, अपनी बिरादरी के कुछ लोगों को बेघर बार कर देते हो, जल्म और ज्याद्ती के साथ उनके विरुध जथे बंधियां करते हो, और जब लडाई में पकड़े हुए तुम्हारे पास आते हैं, तो उनकी रिहाई के लिए फिदिये का लेन देन करते हो, जबकि उन्हें उनके घरों से निकालना ही सिरे से तुम पर हराम था, तो क्या तुम किताब के एक हिस्से पर इमान लाते हो, और दूसरे हिस्से का इनकार करत और आखिरत यानि परलोक में कठोरतम यातना की और फेर दिये जाएं, अल्लाह उनकामों से बेखबर नहीं है जो तुम कर रहे हो, ये वे लोग हैं जिन्होंने आखिरत बेचकर सांसारिक जीवन खरीद लिया है, अतह ना इनकी सजा में कोई कमी होगी और ना इने कोई सहा को किताब दी, उसके बाद लगातार रसूल भेजे, अंत में मर्यम के बेटे ईसा को सपष्ट निशानियां दे कर भीजा और पवित्र आत्मा से उसकी सहायता की, फिर ये तुम्हारा क्या ढंग है कि जब भी कोई रसूल तुम्हारी अपनी इच्छाओं के खिलाफ कोई च जहते हैं, हमारे दिल सुरक्षित हैं, नहीं, सच बात ये है कि उनके इनकार के कारण उन पर अल्ला की फिटकार पड़ी है, इसलिए वे कम ही इमान लाते हैं, और अब जो एक किताब अल्ला की ओर से उनके पास आई है, उसके साथ उनका क्या व्यवहार है, इसके कि वो उस किताब की पुष्टी करती है, जो उनके पास पहले से मौजूद थी, इसके बावजूद कि उसके आने से पहले वे खुद इनकार करने वालों के मुकाबले में विजय और साहेता की प्रार्थनाएं किया करते थे, परंतु जब वो चीज आ गई, जिसे वे पहचा भी गए, तो उन्होंने उसे मानने से इनकार कर दिया, अल्लाह की लानत इन इनकार करने वालों पर कैसा बुरा साधन है, जिससे ये अपने जी की तसली हासिल करते हैं, कि जो आदेश अल्लाह ने भीजा है, उसे स्वीकार करने से केवल इस हट के कारण इनकार कर रहे हैं, क अतह अब ये प्रकोब पर प्रकोब के अधिकारी हो गए हैं और ऐसे इंकार करने वालों के लिए घोर अपमान जनक सजा निश्यत है. जब उनसे कहा जाता है कि जो कुछ अल्लाह ने उतारा है उस पर इमान लाओ तो वे कहते हैं हम तो केवल उस चीज पर इमान लाते हैं जो हमारे यहां अर्थात इसराइल के वन्शज में उतरी है इस परिधी से बाहर जो कुछ आया है उसे मानने से वे इनकार करते हैं जबकि वो सत्य है और उस शिक्षा की पुष्टी और समर्थन कर रहा है जो उनके हाँ पहले से मौजूद थी अच्छा इनसे कहो यदि तुम उस शिक्षा ही के मानने वाले हो जो तुम्हारे यहां आई थी तो इस से पहले अल्लाह के उन पैगंबरों की जो खुद इसराइल के वन्शज में पैदा हुए थे क्यों हत्या करते रहे तुम्हारे पास मूसा कैसी कैसी सपष्ट निशानियो के साथ आया फिर भी तुम ऐसे जालिम थे कि उसके पीछ मूडते ही बच्छडे को पूजी बना बैठे फिर तनिक उस वचन को याद करो जो तूर को तुम्हारे उपर उठा कर हमने तुम से लिया था हमने ताकीत की थी कि जो आदेश हम दे रहे हैं उनका मजबूती के ने कहा कि हमने सुन लिया मगर मानेंगे नहीं और उनकी असत्य प्रियता का हाल ये था कि दिलों में उनके बच्छडा ही बसा हुआ था कहो यदि तुम इमान वाले हो तो ये अनुखा इमान है जो ऐसी बुरी बातों के लिए तुम्हें हुक्म देता है इनसे कहो कि यदी वास्तव में अल्ला के निकट परलोग का घर सारे मनुश्यों को छोड़ कर केवल तुम्हारे लिए ही आरक्षित है तब तो तुम्हें चाहिए कि मौत की तमन्ना करो यदि तुम अपने इस विजार में सच्चे हो विश्वास रखो कि ये कभी इसकी तमन्ना ना करेंगे इसलिए कि अपने हाथों से जो कुछ कमा कर इन्होंने वहां भीजा है उसकी यही अपिक्षा है कि ये वहां जाने की तमन्ना ना करें अल्ला इन जालिमों को खूब जानता है तुम इन्हें सबसे बढ़ कर जीने का लो भी पाओगे यहां तक कि ये इस सम्मंध में मुश् हुए हैं इन में से एक एक आदमी ये चाहता है कि किसी तरह हजार वर्ष जिये हलांकि लंबी उम्र किसी हालत में भी उसे अजाब से तो नहीं बचा सकती जैसे कुछ कर्म ये कर रहे हैं अल्ला तो उन्हें देख ही रहा है इन से कहो कि जो कोई जिबरील से दुश्मनी उतारा है जो पहले आई हुई किताबों की पुष्टी और समर्थन करता है और एमान लाने वालों के लिए मार्ग दर्शन और सफलता की खुश खबरी बन कर आया है यदि जिबरील से इनकी दुश्मनी का कारण यही है तो कह दो कि जो अल्लाह और उसके फरिष्टों और उ और ऐसी आयतें उतारी हैं जो साफ साफ सत्य को जाहिर करने वाली हैं और उनके अनुपालन से केवल वही लोग इनकार करते हैं जो उल्लंगनकारी हैं क्या सदैव ऐसा ही नहीं होता रहा है कि जब इन्होंने कोई वचन दिया तो इन में से एक न एक गिरुह ने उसे सुलेमान नहीं लाते और जब उनके पास अल्लाह की ओर से कोई रसूल उस किताब की पुष्टी और समर्थन करता हुआ आया जो इनके यहां पहले से मौजूद थी तो इन किताब वालों में से एक गिरुह ने अल्लाह की किताब को इस तरह पीठ पीछे डाल दिया मानों व सुलेमान ने कभी कुफर नहीं किया कुफर में तो वे शैतान पड़े थे जो लोगों को जादूगरी की शिक्षा देते थे वे पीछे पड़े उस चीज के जो बाबिल में दो फरिष्टों हारूत और मारूत पर उतारी गई थी हलाकि वे फरिष्टे जब भी किसी को उसक की शिक्षा देते थे तो पहले स्पष्ट रूप से सावधान कर दिया करते थे कि देख हम केवल एक आजमाईश हैं तू कुफर में ना पड़ फिर भी ये लोग उनसे वही चीज सीखते थे जिससे पती और पत्नी में जुदाई डाल दें ये खुली हुई बात थी कि अल् उनके लिए लाबकारी नहीं बलकि हानी कारक थी और वे खूब जानते थे कि जो इस चीज का खरीदार बना उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं कितना बुरा उपभोग ये था जिसका उन्होंने अपनी जानों के बदले सौदा किया क्या ही अच्छा होता यदि वे जानते होते यदि वे एमान और तक्वा यानि परहेजगारी को अपनाते तो अल्ला के यहां इसका जो बदला मिलता वो उनके लिए अधिक अच्छा था क्या ही अच्छा होता कि उन्हें इसकी खबर होती ए एमान लाने वालों राईना ना कहा करो बल्कि उन्जुर ना कहो और ध्यान से बात को सुनो ये इनकार करने वाले तो दुखदाई अजाब के हपतार हैं ये लोग जिनोंने सत्य संदेश को स्विकार करने से इनकार कर दिया है चाहे किताब वालों में से हो या मुश्रिक अर्थात बहुदेव वादी हों हरगीज ये नहीं चाहते कि तुम्हारे रब की और से तुम पर कोई भलाई उतरे मगर अल्लाह जिसको चाहता है अपनी कृपा के लिए चुन लेता है और वो बड़ा उदार दान करता है हम अपनी जिस आयत को मनसूख यानी निरस्त कर देते हैं या भूला देते हैं उसकी जगे उस से बहतर लाते हैं या कम से कोई तुम्हारा संरक्षक और तुम्हारा मददगार नहीं है फिर क्या तुम अपने रसूल से उसी प्रकार के प्रश्ण करना और मांग करना चाहते हो जैसा कि इस से पहले मूसा से किये जा चुके हैं। हाला कि जिस आदमी ने इमान की रीती को कुफर की रीती से बदल लिया, वो सीधे रास्ते से भटक गया। किताब वालों में बहुतेरे लोग ये चाहते हैं कि किसी तरह तुम्हें इमान से फेर कर फिर कुफर की और पल्टा ले जाएं। हला कि सत्य उन पर प्रकट हो चुका है, किन्तु अपने जी की इरश्या के कारण तुम्हारे लिए उनकी ये इच्छा है। इसके बदले में तुम माफी और दरगुजर से काम लो, यहां तक कि अल्ला हुद ही अपना फैसला लागू कर दे। इत्मिनान रखो कि अल्ला को हर चीज की सामर्थि प्राप्त है, नमाज कायम करो और जकात दो, तुम अपने पारलोकिक अर्थात आखिरत के जीवन के लिए जो भलाई कमा कर आगे भीजोगे, अल्ला के यहां उसे मौजूद पाओगे। जो कुछ तुम करते हो, वो सब अल्ला की नजर में है। उनका कहना है कि कोई आदमी जन्नत में न जाएगा, जब तक वो यहूदी ना हो, या इसाईयों के विचार के अनुसार इसाई ना हो, ये उनकी तमन्नाएं हैं। उनसे कहो, अपना सुबूत पेश करो, यदि तुम अपने दावे में सच्चे हो। वास्तव में न तुम्हारी कुछ विशेष्टा है, न किसी और की। सत्ती ये है कि जो भी अपने आपको अल्ला के आग्या पालन में समर्पित कर दे और व्यवहरतह नेकी की राह अपनाए, उसके लिए उसके रब के पास उसका बदला है, और ऐसे लोगों के लिए किसी भै या शोक का कोई अफसर नहीं। यहूदी कहते हैं इसाईयों के पास कुछ नहीं, हलांकि दोनों ही किताब पढ़ते हैं, और इसी प्रकार के दावे उन लोगों के भी हैं जिन के पास किताब का ग्यान नहीं है। यह मदभेद जिन में यह लोग पढ़े हुए हैं, इनका फैसला अल्ला तयामत के दिन करतेगा। और उस व्यक्ति से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्ला की अबादत की इन जगों में उसके नाम की याद से रोके और उन्हें उजाडने पर उतारू हो। ऐसे लोग इस योग्य हैं कि इन अबादत घरों में कदम न रखें और यदि वहां जाएं भी तो डरते हुए जाएं। उनके लिए संसार में रुस्वाई है और आखिरत में बड़ी यातना। पुरब और पश्ष्यम सब अल्ला के हैं। जिस और भी तुम रुख करोगे उसी और अल्ला का रुख है। अल्ला, सरव्यापी और सब कुछ जानने वाला है। उनका कहना है कि अल्ला ने किसी को बेटा बनाया है। अल्ला पाक है इन बातों से। वासविक तत ही ये है, कि धरती और आकाशों में पाई जाने वाली सभी चीजों का वो मालिक है, सब के सब उसके आग्याकारी है, वो आकाशों और धरती का इजाद करने वाला है, और जिस बात का वो फैसला करता है, उसके लिए बस वो आदेश देता है, कि हो जा और वो हो ज जिन्हें ग्यान नहीं वे कहते हैं कि अल्लाह खोद हमसे बात क्यों नहीं करता या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती ऐसी ही बातें इन से पहले लोग भी किया करते थे इन सब अगले पिछले गुमराहों की मनुवृत्तियां एक जैसी हैं विश्वास करने वालों के लिए तो हम निशानिया साफ साफ स्पष्ट कर चुके हैं इससे बढ़कर निशानी क्या होगी कि हमने तुमको सत्य ग्यान के साथ हुश्खबरी देने वाला और डराने वाला अब जो लोग नरक से संबंध जोड चुके हैं उनकी और से तुम उत्तरदाई नहीं हो यहूदी और इसाई तुम से हर्गिस राजी नहोंगे जब तक तुम उनके तरीके पर नचलने लगो साथ कह दो कि मार्ग बस वही है जो अल्लाह ने बताया है वरना यदि उस ग्यान के बाद जो तुम्हारे पास आ चुका है तुमने उनकी इच्छाओं का अनुसरंड किया तो अल्लाह की पकड़ से बचाने वाला कोई दोस्त और मददकार तुम्हारे लिए नहीं है जिन लोगों को हमने किताब दी है वे उसे उस तरह पढ़ते हैं जैसा की पढ़ने का हक है वे इस कुरान पर सच्चे दिल से इमान ले आते हैं और जो इसके साथ इंकार की नीती अपनाएं वही वास्तव में नुकसान उठाने वाले हैं ए इसराइल की संतान याद करो मेरी वो नेमत जो मैंने तुम्हें दी थी और ये कि मैंने तुम्हें संसार की समस्त जातियों पर शेश्चता प्रदान की थी और डरो उस दिन से जब कोई किसी के तनिक भी काम ना आएगा ना किसी से कोई अर्थ दंड यानि जुर्माना स्विकार किया जाएगा ना कोई सिफारिश ही आदमी को फाइदा पहुँचा सकेगी और ना अपराधियों को कहीं से कोई सहायता पहुँच सकेगी याद करो कि जब इबराहीम को उसके रब ने कुछ बातों में आजमाया और वो उन सब में पूरा उतर गया तो उसने कहा मैं तुझे सब लोगों का पेश्वा बनाने वाला हूँ इबराहीम ने निवेदन किया और क्या मेरी संतान से भी यही वादा है उसने उत्तर दिया मेरा वादा जालिमों के बारे में नहीं है और ये कि हमने इस घर यानी काबा को लोगों के लिए केंद्र और शान्ती की जगह ठहराया था और लोगों को आदेश दिया था कि इबराहीम जहां इबादत के लिए खड़ा होता है उस जगह को स्थाई रूप से नमाज की जगह बना लो और इबराहीम और इसमाईल को ताकीद की थी कि मेरे इस घर को तवाफ यानी परिक्रमा और एतिकाफ करने वालों और जुकने वालों और सजदा करने वालों के लिए शुद्ध यानी पाक रखो और ये कि इबराहीम ने प्रार्थना की एए मेरे रब इस नगर को शांती में नगर बना दे और इसके निवासियों में से जो अल्लाह और आखिरत को माने उन्हें हर प्रकार के फलों की रोजी दे जवाब में उसके रब ने कहा और जो नमाने का अल्पसांसारिक जीवन की सामगरी तो मैं उसे भी धूँगा किन्तु अंत में उसे जहन्नम के अजाब की और घसीटूँगा और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है और याद करो इबराहीम और इसमाईल जब इस घर की दीवारें उठा रहे थे तो दुआ करते जाते थे ए हमारे रब हमसे ये सेवा स्विकार कर ले तू सब की सुनने और सब कुछ जानने वाला है ए रब हम दोनों को अपना मुस्लिम यानि आग्याकारी बना हमारी संतती से एक ऐसी कौम उठा जो तेरी मुस्लिम अर्थात आग्याकारी हो हमें अपनी उपासना के तरीके बता और हमारी कुताहियों को माफ कर तू बड़ा माफ करने वाला और दयावान है और ए हमारे रब इन लोगों में खुद इन्हीं की कौम से एक रसूल उठाना जो इन्हें तेरी आयते सुनाए इनको किताब और समझ की शिक्षा दे और इनके जीवन सवारे तू बड़ा प्रभत्व शाली और तत्व दर्शी है अब कौन है जो इबराहीम के तरीके से नफरत करे जिसने खुद अपने आपको मुर्खता और अग्यान में ग्रस्त कर लिया हो उसके सिवा कौन ये हरकत कर सकता है इबराहीम तो व्यक्ति है जिसको हमने संसार में अपने कारे के लिए चुन लिया था और परलोक में उसकी गिंती अच्छों में होगी उसका हाल ये था कि जब उसके रब ने उससे कहा मुस्लिम अर्थात आग्याकारी हो जा तो उसने तुरंत कहा मैं जगत के स्वामी का मुस्लिम अर्थात आग्याकारी हो गया इसी तरीके पर चलने की ताकीद उसने अपनी आलाद को की थी और इसी की वसीयत याकूब अपनी संतान को कर गया था उसने कहा था कि मेरे बच्चों अलाह ने तुम्हारे लिए यही धर्म पसंद किया है अतह मरते समय तक मुस्लिम अर्थात आग्याकारी ही रहना फिर क्या तुम उस समय मौजूद थे जब याकूब इस संसार से विदा हो रहा था उसने मरते समय अपने बेटों से पूछा बच्चों मेरे पीछे तुम किस की बंदगी करोगे उन सब ने उत्तर दिया हम उसी एक इलाह यानि उपास से की बंदगी करेंगे जिसे आपने और आपके पूरवज इबराहीम, इसमाईल और इसहाक ने इलाह यानि उपास से माना है और हम उसी के मुस्लिम अर्थात आग्याकारी हैं वे कुछ लोग थे जो जा चुके जो कुछ उन्होंने कमाया वो उनके लिए है और जो कुछ तुम कमाऊगे वो तुम्हारे लिए है तुमसे ये न पूछा जाएगा कि वे क्या करते थे यहूदी कहते हैं यहूदी हो तो सीधा मार्ग पाऊगे ईसाई कहते हैं ईसाई हो तो सीधा मार्ग मिलेगा उनसे कहो नहीं बल्कि सब को छोड़कर इबराहीम का पंथ और इबराहीम बहुदेव वादियों में से न था मुसल्मानों कहो के हम इमान लाए अल्लाह और उस मार्क दर्शन पर जो हमारी ओर उतरा है और जो इबराहीम, इसमाईल, इसहाक, याकूब और याकूब की संतान की ओर उतरा था और जो मुसा और ईसा और दूसरे सभी पैगंबरों को उनके रब की ओर से दिया गया था हम उनके बीच कोई अंतर नहीं करते और हम अल्लाह के मुसलिम यानी आग्याकारी हैं फिर यदि वे उसी तरह इमान लाएं जिस तरह तुम इमान लाए हो तो सीधे मार्क पर हैं और अगर इस से मूँ फेरें तो खुली बात है कि वे हट धर्मी में पड़ गए हैं अतह विश्वास रखो कि उनके मुकाबले में अल्लाह तुम्हारी सहायता के लिए काफी है वो सब कुछ सुनता और जानता है कहो अल्लाह का रंग इख्तियार करो उसके रंग से अच्छा और किसका रंग होगा और हम उसी की बंदगी करने वाले लोग हैं ए नबी इनसे कहो क्या तुम अल्लाह के बारे में हमसे जगडते हो हलाकि वही हमारा रब ही है और तुम्हारा रब ही हमारे कर्म हमारे लिए हैं तुम्हारे कर्म तुम्हारे लिए और हम अल्लाही के लिए अपनी बंदगी खालिस कर चुके हैं या फिर तुम्हारा कहना ये है कि इबराहीम, इसमाईल, इसहाग, याकूब और याकूब की आलाद सब के सब यहूदी थे या इसाई थे कहो तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाः उस व्यक्ती से बढ़कर जालिम कौन होगा जिसके जिम्में अल्लाः की और से एक गवाही हो और वो उसे छुपाए तुम्हारी कर्तूतों से अल्लाः बेखबर तो नहीं है वे कुछ लोग थे जो जा चुके उनकी कमाई उनके लिए थी और तुम्हारी कमाई तुम्हारे लिए तुमसे उनके कर्मों के बारे में पूछा नहीं जाएगा